दिवाली आने वाली है और दिवाली में मिठाई और नमकीन दोनों ही बनाए जाते हैं तो आज मैं मैदे से बनी दो नमकीन बनाने वाली हैं जिसे आप 10 दिन पहले बना कर रख सबते हैं यह नमकीन बहुत ही कुरकुरे होते हैं तो चलते हैं रसो ये एक्सप्रेस में और हाँ यदि मेरा वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और चेनल को सब्सक्राइब करें 300 ग्राम मैंने मैदा लिया है जिसे मैं दाठिये और खस्ता कजोरी बनाऊ गी एक छोटा चमच काली मीर शीडिये बेने 1 फोर चमच ये-डाल देंगे यह फब चोटा चमच अजवाईं इसे भी डाल देंगे नमक लेंगे, थेस्ट् के अंसार लेना है मिला लेंगे जिससे बाद में टेश्ट कर लेंगे कि नमक कम ज्यादा होगा तो नमक थोड़ा कम था इसलिए मैं थोड़ा और डाल रही हूं और अब इसको मिला लेंगे अच्छे से अब इसमें मोन के लिए तेल डालेंगे पांच टेबल स्पून टेल डाला है अब मिला के देख रहेंगे मुठे बने उतना तेल का मोन होना चाहिए मैंने साथ टेबल स्पून इसमें तेल डाल दिया है और अब बराबर है तब इसको अच्छे से तेल को सबको मसल लेना है सारी मैदे में तेल अच्छे से आ जाए इस अब इसमें पानी डालके दो बनाईए सोड़ा फोड़ा पानी ढालके आटा लगाई एक सासथ पानी नीए डालना है और और का ही ताटा करना है बहुत ते दीच पूड़ी से भी फोड़ा हम काईट यह चाहिए अब्लाा दें रियों इतना का इटा होना ची पना तै खुट अब इसका थोड़े 10 मिनित के दिए रेश्ट में रख दिए ढखकर रेश्ट के दिए रख दिए गेड़ेश में मैंने कड़ाई रग दी है और इसमें दील डाल देंगे यह तेज़ कर देंगे आणियोख कर लेंगे इसी इसे न्हां बना लेते हैं मुष्ण कर अब लेदे आड़े यह खसता समुशे लिए इसी बड़ी लोई ले लेंगे, थोड़ी सी बड़ी, इसको अच्छे से गोल कर लेंगे और इससे बेदान से बटेंगे, इस तरह से बट लेंगे इसको, गोल बना देंगे इसका, मैदा है ना थोड़ा खेंच के बटना बढ़ता है इसको, यह गे, इतना मोटा रखेंगे, इसको गाठीय काटेंगे चक्कु से इस तरह से पत्ले पत्ले गाठीय काटेंगे इस तरह से यह इस तरह से निकलेंगे तो इनको आम तलेंगे तेल जब अच्छा धरम हो जाएगा तो तलेंगे इसको देख रहेते हैं तेल आया की नहीं तेल आ गया है आप इसको थोड़ा कम कर देते हैं तो जलेंगे एक किक करके डाल देंगे इनमें काटे से छेदे करने की ज़ड़त नहीं है इस तरह आज को फोड़ी धीनी रखेंगे किया तरह हाइए फ्रेम में था अचे से गरम पिया ना अब आझ को कम रखेंगे और इसे ब्राउन होते तक तलीगे तक दि हैज दीमियास पर और ही तलना नहीं तो कि आर major आए बाहर से ब्राव हो जाएगे और अंतर नरम रहिंगे अपने को कुर्पुरे बनाने पलटते जाना है ताकि आगे पीछे से प्राव हो जाए गांखे तरप रहे हैं जब तक अपन समोसे की तयारी कर लेते हैं खस्ता समोसा बनाने की इसके जिए से छोट छोटे से लोगे बनाएंगे इस तरह से तोड़ लेंगे इस तरह से हाथ से तोड़ेंगे चक्कु से भी तोड़ सकते हैं और फिर चक्कु से से भी कर सकते हैं छोट-छोट इसे इस तरह से ऐसे बना लेंगे यह बना के रखती हूं सब दो टेबल स्पून मैदा गिया है इसको आपन तेल डालकर गाणा घोल बनाएंगे तीस तरह से बना के लग देंगे यह अभी थोड़े ब्राउन हुए है तो अभी खोड़ा से ब्राउन और करना पड़ेंगे अब निकाल देंगे इससे ज्यादा नहीं रखना जो लोया बनाएंथा इसकी पत्प्ली सी पूडियां बेल लेते हैं इस तरह से पत्प्ली बेल रेंगे पूडियां यह मैंने बेल ली है अब इसमें यह अपने भोल बनाया चाहां तेल और मैदे का इसमें लगा देंगे और इसे समोशों का रूप देंगे ऐसे फोल्ड कर देंगे इस तरह से फोल्ड कर देंगे अब इसको इस तरह से बेल लेंगे बड़ा पत्पलाई बेल लेंगे बस यह साइज रखेंगे अब इस तरह से सब देल के रखतें अब इस जो खश्टा समोशे बनाये थे इने तलने के लिए डाल देते हैं इने भी धीमी आंच में तलना है इसे आला गलब कर लें और थोड़ी देर के पाग इसे पलट लेंगे इस पार पलट लेंगे ने इसे ब्राउन करणा है इसे लाघ ब्राउन pc अब इससे अब भूगें अब इससे जाथा लाग में करना नहीं तो और आच्छे नहीं लगेंगे तेश्ट में इनका सब तेल निकाल के और फिर निकालना है यह दिए खस्ता समोसे बनके तयार हो गए देखिए पर्त कितनी अच्छी अच्छी पर्त निकली है यह देखिए यह दिए यह दिए इतने कुरकुरे तो यह भी चाय के साथ में बहुत ही अच्छे लगते हैं और इनसे चाट भी बनाएं सकती है वापड़ी चाट देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं गाठे सब बनका तयार हो गए हैं देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं इसे कितने अच्छे कुर्कुरे हैं यह दख लेखें कितने अच्छी जाजया बन रही अंदर तो इसी harsh कुर्कुरे होने चीहे और इसी तरह से तलना चीहे इसे आर दिन तक रख सकते हैं एड टाइट बरतन पर रखना जिसे आर दिन चलेंगे नरम नहीं पड़ेंगे और इने तिम्हार वगेरा में बना के रख सेरो और चाय के साथ महेमानों को आये तब आराम से इसे दे सकते हैं ये बहुत ही तेश्टी रखते हैं मेदे के गाठिये और मेदे के खस्ता समोसे तो आप जरूर बनाओ एक बार